Hello friends, आज मैं अपने किचन में लेके आई हूँ बची हुई रोटियों से बनके तैयार होने वाला बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता। अगर आपके बच्चे फास्ट फूड खाने के शौकीन हो तो इस तरह से आप बची हुई रोटियों से उन्हें बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्थी सा ब्रेकफास्ट बनाकर खिला सकते हैं और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। सच में सुपर डुपर रेसिपी है। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पाँच रोटियाँ ले रखी हैं, ये बची हुई थी तो मैंने सोचा इसका कुछ नया बनाते हैं। तो यहाँ पर पहले क्या करेंगे ना, इन सारी रोटियों को हमें तो बारीक बारीक सी इसको कट कर लेना है। तो अगर आप चाहे इसको चाकू से भी कट कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसको कैंची से कट किया है, ये देखिए। यहाँ पर मैंने इसको इस तरह से पहले तो रोल कर लिया है ताकि जो है ना सारे पीसेस एकदम बारीक बारीक से कट सकें। तो यहाँ पर हम पहले इसको इस तरह से कट कर लेंगे। जिस तरह से मैगी होता है ना, मैगी नूडल्स होते हैं ना, सेम उसी तरह से हमें इसको कट कर लेना ताकि जब इसके सारे लेयर खुलें तो वो एक लच्छेदार बन के तैयार हों। तो यहाँ पर मैंने इसी तरह से सारी रोटियों को यहाँ पर कट कर लिया है। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए फुल वॉच करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो है इसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं रोटियों को मैंने यहाँ पर कट कर लिया और सारे लेयर इसके इस तरह से खुल गए हैं। तो अब इसे हमें क्या करना है ना, इसे रख देना है साइड में। अगर आपके पास रोटी ज़्यादा है तो आप ज़्यादा रोटी का भी बना के तैयार कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ पाँच रोटी ले रखे हैं। अब यहाँ पर हमें ले लेना है सब्जियाँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर प्याज, गाजर, शिमला मिर्च और टमाटर ले रखा है। अगर आपके पास सिर्फ प्याज है तो सिर्फ प्याज से भी बना सकते हैं, प्याज टमाटर से, और अगर और भी सब्जियां हैं तो आप उसे भी डालकर बना सकते हैं। अब गैस पे हमने रख दिया है एक कढ़ाई, इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच ऑयल। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच राई डाल देंगे। टेस्ट के हिसाब से यहाँ पर डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मैंने यहाँ पर दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल रखा है। ये तीखी वाली मिर्च है इसलिए मैंने थोड़ा कम ही यूज किया है। इसको थोड़ा सा हम भुनेंगे, जैसे ही थोड़ा सा मिर्ची का कलर चेंज होगा उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे प्याज। प्याज को मैंने लंबे लंबे इस तरह से कट किया है ताकि इसके जो है ना सारी लेयर खुल जाए और जब हम नाश्ता बनाए ना तो उसमें लंबी लंबी इसकी पीसेस दिखे। तो यहाँ पर प्याज को डाल के थोड़ा सा इसको हम भुनेंगे, इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस आधा मिनट तक इसको हम भून लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर गाजर और शिमला मिर्च भी डाल देंगे। सब्जियाँ डालने के बाद अब इसे हम क्या करेंगे ना, मिक्स करके इसको हम पकाएंगे। सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है, बस सब्जियाँ सॉफ्ट हो जाए, बस इतना ही इसे हमें पकाना है। तो यहाँ पर मैंने इसे कवर नहीं किया, बिना कवर किए यहाँ पर इसको हम भुनेंगे। आधा मिनट भुनने के बाद यहाँ पर देखेंगे सब्जी का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है। तो अब यहाँ पर हम डाल देंगे हमने जो टमाटर कट करके रखे ना, टमाटर डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक डालने से क्या होता है कि सब्जियाँ और भी जल्दी से कुक हो जाती है। तो यहाँ पर नमक भी डाल दिया, इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। टमाटर बहुत ही जल्दी से पक जाएगा, इसलिए यहाँ पर इसे हमें ज़्यादा देर पकाने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर हम ऐड करने वाले हैं सारे सॉस। तो आपके पास जो भी सॉस मौजूद हो आप उसे डालिए। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच डाल दिया पिज्ज़ा सॉस।
और इसके बाद हम डालेंगे आधा चम्मच यहाँ पर ग्रीन चिल्ली सॉस, आधा चम्मच ही यहाँ पर डालेंगे सोया सॉस। यहाँ पर रोटी थोड़ी कम है इसलिए मैंने आधे आधे चम्मच ही यूज किए। आधे चम्मच मैंने डाल दिया है टमाटो केचप, एक चम्मच मैंने यहाँ पर डाल दिया है विनेगर। विनेगर से थोड़ा रेसिपी में खट्टापन आएगा इसलिए मैंने विनेगर की क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा रखा है। अब सारी चीज़ों को आपस में मिक्स करेंगे। अगर आपके पास मैगी का मसाला हो, नूडल्स मसाला हो ना, तो आप यहाँ पर उसे भी मिक्स कर सकते हैं। मैं या तो आपके पास नूडल्स मसाला नहीं है तो आप यहाँ पर क्या करिए ना, आधा चम्मच गरम मसाला भी डाल सकते हैं। मसाला डालने के बाद अब इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको एक मिनट तक इसको हम भून लेंगे ताकि सॉस भी अच्छी तरह से पक जाए। जैसे ही सॉस पक जाएगा यहाँ पर हम डाल देंगे हमने जो रोटियाँ कट करके रखी है ना, उसे हमें यहाँ पर डाल देना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है। इसे हमें ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है क्योंकि रोटी तो हमारी पहले से ही सिकी हुई, बस इसको इतना ही पकाना है कि सारी चीज़ें पहले आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। आँच को हम लो फ्लेम पे करके यहाँ पर सब्जियों में रोटी को खूब अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आपको देखने में लगेगा कि जैसे नूडल्स होते हैं ना, चाउमीन नूडल्स वाला ही फ्लेवर यहाँ पर आने वाला है और देख के भी आपको ऐसा ही लगने वाला है कि हमने यहाँ पर नूडल्स बना रखा है। अब इसमें हम डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया। धनिया डालने के बाद अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। अगर आपके बच्चे जो है ना फास्ट फूड खाने के शौकीन हैं तो आप इस तरह से रोटियों का उन्हें नूडल्स बनाकर खिला सकते हैं, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। घर में मौजूद रोटी से बची हुई रोटी से हमने बहुत ही सुपर डुपर ब्रेकफास्ट recipe बना के तैयार कर लिया है। आप भी इस तरह से बनाइए, आपके बच्चे या आपके फैमिली मेम्बर्स को सबको बहुत ही पसंद आने वाला है। तो अगर आपको हमारी ये जो है ना रोटी, बची हुई Roti ki recipe ज़रा से भी पसंद आई हो ना, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। रेसिपी आपको हमारी कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना एक्सपीरियंस भी हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए। आप इसे देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रेसिपी हमारी कितनी टेस्टी बनके तैयार हुई। काफ़ी कलरफुल सब्जियों से भरा हुआ है। अगर आपके बच्चे सब्जियां खाने में नखरे कर रहे हैं ना, तो आप इस तरह से सारी सब्जियां और रोटी उन्हें खिला भी सकते हैं। आप बच्चों को बनाकर इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा thank you.